हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Tasawar Ijaz and welcome to the 15 video of 3D animation course by 3DXMentor। Last video में मैंने आपको सिंपल चेयर का 3D मॉडल बनाना सिखाया था और मैंने आपको ये भी सिखाया था कि किसी भी 3D मॉडल को शिफ्ट डी दबा के डुप्लीकेट कैसे करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको एक मिस्टेक के बारे में बताऊंगा जो कि अक्सर लोग 3D मॉडलिंग करते वक्त अनजाने में करते हैं और मैं आपको इस मिस्टेक का सोल्यूशन भी बताऊंगा। साथ ही साथ हम ये भी सीखेंगे कि blender में लिंक्ड सिलेक्ट क्या होता है। सबसे पहले तो मैंने ये टेबल वन वाली ब्लेंड फाइल को डबल क्लिक करके ओपन कर लिया। इस फाइल को आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड भी कर सकते हो। नम पैड वन दबा के फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया और इस टेबल को सिलेक्ट करके टैब दबा के इस टेबल के एडिट मोड में आ गया। थ्री डी व्यू पोर्ट में थोड़ा सा जूम आउट किया, ए दबा के सिलेक्ट ऑल किया और मूव वाले गिज्मो से इस टेबल को यहाँ मूव कर दिया। ऐड मेन्यू में जाके मैश में जाके एक क्यूब ऐड किया और टैब बटन दबा के एडिट मोड से ऑब्जेक्ट मोड में आ गया। अब अगर मैं ऑब्जेक्ट मोड में टेबल को सिलेक्ट करूं तो आप देख सकते हो कि क्यूब भी साथ ही सिलेक्ट हो रहा है और अगर मैं क्यूब को सिलेक्ट करूं तो टेबल भी साथ ही सिलेक्ट हो रहा है। इतना ही नहीं, अगर मैं क्यूब को सिलेक्ट करके मूव वाले गिज्मो से क्यूब को मूव करूं तो आप देख सकते हो कि टेबल भी साथ ही मूव हो रहा है। और अगर यहाँ आउटलाइनर पैनल में देखूं तो यहाँ भी मेरे पास एक ही ऑब्जेक्ट है। ऐसा इसलिए हुआ कि जब मैंने क्यूब को थ्री डी व्यू पोर्ट में ऐड किया था तो मैं टेबल के एडिट मोड में था। अब मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं इस क्यूब को सेपरेट ऑब्जेक्ट बनाऊँ। ऐसा करने के लिए मैंने क्यूब पर क्लिक किया तो टेबल और क्यूब दोनों ही सिलेक्ट हो गए। टैब दबा के एडिट मोड में आ गया, ऑल्ट दबा के थ्री डी व्यू पोर्ट में थोड़ा सा रोटेट किया। अब मैंने इन दोनों में से किसी एक को कंप्लीट सेलेक्ट करना है। ऐसी ही सिचुएशन में हमें ज़रूरत पड़ती है लिंक्ड सेलेक्ट करने की। सबसे पहले तो मैंने कीबोर्ड से प्रेस किया वन और वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में आ गया। वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में आते ही मुझे ये डॉट्स दिखाई देने लग गए, जिनको वर्टिसेस भी बोला जाता है। अब अगर मैं इस पूरे क्यूब को सिलेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं माउस कर्सर को क्यूब की किसी भी एक वर्टेक्स पर लेकर जाऊंगा और यहाँ लाकर कीबोर्ड से एल बटन दबा दूंगा। ऐसा करते ही आप देख सकते हो कि सारे का सारा क्यूब सिलेक्ट हो गया। इसे ही लिंक्ड सिलेक्ट बोला जाता है। काम की बात यह है कि लिंक्ड सिलेक्ट आप वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में भी कर सकते हो, एज सिलेक्शन मोड में भी कर सकते हो और फेस सिलेक्शन मोड में भी कर सकते हो। फ़र्क सिर्फ ये आएगा कि जैसे मैंने वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में जाके माउस कर्सर को वर्टेक्स पर रख के एल दबाया तो क्यूब सिलेक्ट हो गया। इसी तरह अगर मैं टू दबा के एज सिलेक्शन मोड में जाऊं।
थ्री डी व्यू पोर्ट में साइड पर क्लिक करके क्यूब को डीसेलेक्ट कर दूं और अब किसी भी एज पर माउस कर्सर को ले जाकर एल बटन दबा दूं तो देखो क्यूब सेलेक्ट हो गया। इसी तरह अब मैंने थ्री डी व्यू पोर्ट में साइड पर क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए। थ्री दबा के फेस सिलेक्शन मोड में आया, माउस को क्यूब के किसी भी एक फेस पर लेकर आया और कीबोर्ड से एल बटन दबा दिया तो देखो क्यूब लिंक डिसलेक्ट हो गया। थ्री डी व्यू पोर्ट में साइड पर क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए और कीबोर्ड से वन प्रेस करके वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में आ गया। अब अगर मैं क्यूब के फेस पर माउस को लेकर जाऊं और एल दबा के लिंक सेलेक्ट करने की कोशिश करूं तो देखो क्यूब सेलेक्ट नहीं हो रहा। ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने blender को वर्टेक्स सिलेक्शन मोड पर रखा हुआ है, बट कमांड मैं उसे फेस पर जाकर दे रहा हूँ। कुल मिला के बात यह है कि लिंक्ड सेलेक्ट करने के लिए अगर आप वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में हो तो आप वर्टेक्स पर जाके एल बटन दबाओगे, अगर आप एज सिलेक्शन मोड में हो तो आप किसी भी एक एज पर जाके एल बटन दबाओगे, और अगर आप फेस सिलेक्शन मोड में हो तो आप किसी भी एक फेस पर जाकर एल बटन दबाओगे तो ही ऑब्जेक्ट लिंक सेलेक्ट होगा। एट दी एंड अब हमने उस गलती को भी सही करना है जो हमने की थी, यानी कि टेबल के एडिट मोड में क्यूब को ऐड कर दिया था। इस गलती को सही करने के लिए सबसे पहले मैंने थ्री डी व्यू पोर्ट में साइड पर क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए। थ्री दबा के फेस सिलेक्शन मोड में आया, क्यूब के फेस पर माउस कर्सर को ला के कीबोर्ड से एल बटन प्रेस करके क्यूब को लिंक सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद कीबोर्ड से पी बटन दबा के सिलेक्शन पर क्लिक कर दिया। अब टैब दबा के ऑब्जेक्ट मोड में आया तो आप देख सकते हो कि दोनों ऑब्जेक्ट्स को मैंने सेपरेट कर लिया। अब यहाँ से मैंने टेबल को सिलेक्ट किया और आउटलाइनर पैनल में जाके टेबल का नाम रख दिया टेबल। तो इस तरह से जब भी कभी 3D modelling करते वक्त आपसे ये गलती हो जाए कि आपने न्यू ऑब्जेक्ट को सेपरेट ऐड करना था बट एडिट मोड में गलती से ऐड कर दिया, तो मॉडल को लिंक्ड सेलेक्ट करके पी दबा के सिलेक्शन पर क्लिक करके सेपरेट कर लेना। मेरी आज की वीडियो में आपने एक मिस्टेक के बारे में जाना जो अक्सर लोग 3D modelling के दौरान करते हैं। इस मिस्टेक का सोल्यूशन भी मैंने आपको बताया और मैंने आपको एडिट मोड में एल दबा के लिंक डिसलेक्ट करना भी सिखाया। एक बात याद रखना कि लिंक डिसलेक्ट सिर्फ और सिर्फ एडिट मोड के लिए है। ऑब्जेक्ट मोड में आप सिंपल क्लिक करके ही सारे ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि रेफरेंस इमेजेस क्या होती हैं, रेफरेंस इमेज को blender में इंपोर्ट कैसे करते हैं और रेफरेंस इमेज के ज़रिए हम blender में एग बनाना सीखेंगे।